शूरण विलकम बेक, आज का हमारा टॉपिक है जिरोडोलस्थी, जिरोडोलस्थी एक पेन किलर मेडिशीन है ऐसलिए फिनाक, सेरी, पेप्टिवर्स और पारशी टमोल का कॉंबिनेशन से ये बनी होती है अब जिरोडलस्पी के बार में जानते हैं जिरोडलस्पी टैबलेट एक कॉंबिनेशन वाली मेडिशीन है जिसका यूज मसल्स पेन जोड़ों में दर्द और ऑप्रेशन के बार दर्द जैसी बिभिन इस्थितियों में दर्द और सुजन को धूर करने के लिए इसका यूज किया जाता है इस प्रकार या रूमेटाइड अर्थराइटिस और एरिष्टो अर्थराइटिस जैसी शमस्याओं में दर्द और सुजन को प्रभावी धंग से कम करता है इसके यूजेज की बेसिकली बात करते हैं विस्तार से जीरोडलस्पी टैबलेट चोट लगते हैं मनस्पेशियों में दर्द होती है उसके दर्द को दूर करने के लिए इस मेडिशिन का यूज किया जाता है इसके बाद अर्थराइटिस में दर्दनाक शूजन में गठिया में तो अच्छा को प्रभावाईद करने वाले गठिया अर्थराइटिस उम्र बढ़ने के कारण संजुप्त अब घर्टन आदी के लिए जिरोड़ल एस्पी का यूज किया जाता है अब सबसे इंपोर्टेंट बात आती है कि इसकी डोजेश क्या लेनी है तो जिरोड़ल एस्पी टैबलेट की खुराक आपका जो उम्र है वजन है चिकित सक जो आपको बता रहे हैं कि आपके अनुसार खाना है इसके बाद लक्षन जो है आपके लक्षन के अनुसार ब्यस को हर 6 घंटे में यह मेडिशिन ले सकते हैं आपका जो प्रिस्क्राइब किया जाता है डॉक्टर जो प्रिस्क्राइब करता है इसकी साइड इफेक्ट भी होती है हर च चक्क्र आना उनी दापन होना स्वास्त आपका बिगर सकता है तो आपको अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट को सूचीत करना चाहिए और उससे मिलना चाहिए और कोशिस करना चाहिए कि ये दवा जब ले रहे हैं तो सराव कशिवन न करें इससे चक्कर आना भ्रम जैसा साइड फेक्ट आपको देखने को मिल सकता है अब कुछ बेशिक क्वेशिन आते हैं कि क्या जिरोडल स्पी टेबलेट को लंबे समय तक लेना सुरक्षित रहेगा तो जिरोडल स्पी टेबलेट को लंबे समय तक लेना सुरक्षित रहता है ये जिरोडल स्पी टेबलेट दर्द निवारक और मैंश्पीशियो को अराम पह सकता हूं तो 0-0-OOO लईस्पी टेभलेट अनने दवावं के साथ लियाजा सकता है 0-0 Waspau tablet को भूजन के साथ या खाली पेट लेने के सला दी जाती दॉक्टर जिसे सला देते हैं दवा को केवल पानी के साथ लिया जाना चाहिए ना कि फल के रस और किसी यान ने दवा के शार